दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि भारत कुछ समय से अपने हथियारों को एक्सपोर्ट करने को लेकर लगातार प्रयास कर रहा है और दोस्तों, इस प्रयास में भारत को हाल फ़िलहाल में कई सारे जगहों में सफलता भी मिला है। और दोस्तों, इन सफलताओं को और पक्का करने के लिए भारत की तरफ़ से बनाए हुए अपने अलग अलग हथियारों का ऑफ़र अपने लगभग सभी साथी देशों के सामने रखा जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक अब ऐसे कुछ साथी देशों की तरफ़ से भारत के दो प्रमुख हथियारों को लेकर इंटरेस्ट दिखाया गया है और शायद भारत को जल्द ही इन हथियारों को भी एक्सपोर्ट करने को लेकर एक सफलता मिले। दोस्तों, इन साथी देशों में सबसे पहला देश तो Armenia है, जो हाल ही में ही भारत से बड़े मात्रा में हथियारों को परचेज कर चुका है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Armenia पिनाका और आर्टिलरी जैसे सिस्टमों को खरीदने के बाद अब भारत से मिसाइलों को मतलब BrahMos जैसे मिसाइलों को परचेज कर सकता है। तो वहीं पे दोस्तों कल्याणी ग्रुप जो कि Armenia को आर्टिलरियों का सप्लाई कर रहा है, उसे भी जल्द ही अपने M four armour personnel carrier को लेकर एक बड़ा सफलता मिल सकता है और रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि कल्याणी ग्रुप Middle East के देश और अफ्रीका के सामने अपने एम फोर आर्मर पर्सनल कैरियरों का ऑफ़र रख रहा है। तो दोस्तों इन दोनों हथियारों के एक्सपोर्ट की संभावनाओं के बारे में डिटेल में जानने के लिए वीडियो के आखिर तक बने रहिए और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। तो दोस्तों, इस साल के शुरुआती समय में Armenia को पिनाका मल्टीवायर रॉकेट लॉन्चर और एटीएजीएस आर्टिलरियों को एक्सपोर्ट करने के सफलता मिलने के बाद अब रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि Defence Research and Development Organisation Armenia को कुछ missile एक्सपोर्ट करने को लेकर Armenia के साथ बातचीत कर रहा है। हालाँकि दोस्तों, Defence Research and Development Organisation या फिर किसी भी गवर्नमेंट संस्था के तरफ़ से अब तक इन बातों को कंफर्म नहीं किया गया और ये भी नहीं कहा गया कि असल में कौन से missile को लेकर बातचीत चल रहा है, लेकिन मीडिया रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि शायद ये missile BrahMos supersonic cruise missile और प्रलय शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइलों में से कोई एक हो या फिर दोनों ही हो। हालाँकि इससे पहले कई बार अलग अलग रिपोर्टों में प्रलय और BrahMos जैसे मिसाइलों का ज़िक्र किया जा चुका है और कई सारे मीडिया रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा चुका है कि BrahMos Aerospace भी Armenia के साथ अपने मिसाइलों को एक्सपोर्ट करने को लेकर बातचीत कर रहा है। हालाँकि BrahMos Aerospace केवल Armenia के साथ नहीं, बल्कि एक डजन से भी अधिक देशों के साथ BrahMos मिसाइलों को एक्सपोर्ट करने को लेकर बातचीत कर रहा है और हाल ही में फिलीपींस के मामले में BrahMos Aerospace को सफलता भी मिला है, जबकि प्रलय जैसे मिसाइलों को भारत के बेड़े में शामिल करने के बाद इन मिसाइलों को लेकर Armenia की तरफ़ से इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक Armenia अपने बेड़े के पुराने हो चुके सोवियत मिसाइलों को रिप्लेस करने के लिए भारत के नए मिसाइलों को चाहता है। अब दोस्तों, BrahMos और प्रलय दोनों मिसाइलों को ही देखा जाए तो भारत की तरफ़ से जो रॉकेट फोर्स बनाने का तैयारी किया जा रहा है, जिसके बारे में भारत के पहले chief of defence staff general Bipin Rawat की तरफ़ से संकल्प रखा गया था, वो असल में इन्हीं दोनों मिसाइलों के बेस पे बनने वाला है। और दोस्तों, दोनों मिसाइलों का ही क्षमता ऐसा है कि इन मिसाइलों को आसानी से अन्य देशों को एक्सपोर्ट किया जा सकता है और इससे किसी भी तरीके से इंटरनेशनल लॉ भी वायलेट नहीं होगा। अब यहाँ पे दोस्तों, BrahMos missile के बारे में तो आप सब लोगों को पता ही होगा कि ये दुनिया के सबसे ताकतवर तरीन क्रूज मिसाइलों में से एक है और hypersonic missile आने से पहले यही दुनिया के सबसे तेज रफ्तार वाला missile था जो कि मार्क थ्री के रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है और भारत के बेड़े में जो BrahMos missile है वो 400 से लेकर 800 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकता है। तो वहीं पे इसके जो एक्सपोर्ट वर्जन है वो करीबन 300 किलोमीटर रेंज वाला है।
और 300 किलोमीटर रेंज होने के कारण ये एक्सपोर्ट नॉर्म्स को या फिर कहे तो एमटीसीआर के रूल को भी वायलेट नहीं करता है। और दूसरी तरफ़ दोस्तों, प्रलय मिसाइलों को अगर देखा जाए तो ये डेढ़ से लेकर 500 किलोमीटर दूर तक टारगेटों को निशाना बना सकता है और इसके स्पेसिफिक कोई एक्सपोर्ट वेरिएंट तो नहीं है, लेकिन कुछ रिपोर्टों में दावा किया जाता है कि जो प्रहार मिसाइल है वो असल में प्रलय मिसाइलों के एक्सपोर्ट वेरिएंट है। और दोस्तों, आपको बता दूँ कि प्रहार मिसाइलों का भी तीन अलग अलग वेरिएंटों का ज़िक्र किया जाता है, जहाँ पे प्रहार का रेंज करीबन डेढ़ किलोमीटर है तो वहीं पे प्रगति का रेंज 170 और प्रणास का रेंज करीबन 200 किलोमीटर तक है। अब दोस्तों, एक तरफ़ जहाँ पे Brahmos missile को सुपरसोनिक मिसाइल कहा जाता है तो वहीं पे अगर प्रलय मिसाइलों को देखा जाए तो इन मिसाइलों को tactical short range ballistic missile कहा जाता है। और दोस्तों, ये जो मिसाइल है, ये टर्मिनल फ़ेज़ में मार्क 6.1 मतलब हाइपरसोनिक रफ्तार में ट्रैवल कर सकता है और पिन पॉइंट एक्यूरेसी के साथ मतलब 10 मीटर के दायरे के अंदर जाके टारगेट को हिट कर सकता है। वज़न में काफ़ी हल्का ये जो मिसाइल है, इसे आसानी से ट्रांसपोर्ट इरेक्टर लॉन्चरों के द्वारा कैरी किया जा सकता है। और दोस्तों, ये केवल पाँच टन के होने के साथ साथ केवल साढ़े सात से लेकर ग्यारह मीटर के है। और दोस्तों, ये 500 किलोग्राम से लेकर 1000 किलोग्राम तक वॉरहेड को कैरी कर सकता है। और दोस्तों, इन मिसाइलों को इस तरीके से बनाया गया है कि आसानी से इसके एक्सपोर्ट वर्जन को कम रेंज का भी रखा जा सकता है मतलब 300 किलोमीटर के रेंज के दायरे में रखा जा सकता है ताकि एमटीसीआर के रूल वायलेट ना हो। वहीं पे दोस्तों, कल्याणी ग्रुप जैसे कंपनी जो कि आर्टिलरियों के एक्सपोर्ट के मामले में ऑलरेडी सफलता हासिल कर चुका है मतलब Armenia को जो एटीएजीएस आर्टिलरियों का सप्लाई किया गया है, वो basically Kalyani strategic systems limited की तरफ़ से ही निर्माण करके सप्लाई किया गया है। वो अब अपने Kalyani M four armoured personnel कैरियरों को एक्सपोर्ट करने को लेकर भी तैयारी कर रहा है। अब दोस्तों, रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि कल्याणी ग्रुप अपने ये जो M four armoured personnel carrier है, इसका ऑफ़र कई सारे Middle East के देश और अफ्रीका के देशों के सामने रख रहा है। बेसिकली दोस्तों, कल्याणी ग्रुप की तरफ़ से एम फोर व्हीकलों को इस तरीके से बनाया गया है कि ये केवल मात्र भारत की जरूरतों को ही पूरा ना कर सके, बल्कि साथ ही साथ लगभग हर तरीके के एनवायरमेंट में और टेरेन कंडीशन में इस्तेमाल हो सके। और दोस्तों, इन्हीं कारणों की वजह से इन व्हीकलों को अलग अलग देशों को अगर ऑफ़र किया जाता है तो बिना किसी बदलाव के उन देशों के एनवायरमेंट में भी ये जो व्हीकल है, ये परफेक्टली काम कर सकेगा। दोस्तों एम फोर व्हीकलों को असल में एक indigenous mine protected high mobility infantry mobility vehicle के रूप में बनाया गया है, जो कि एडवांस कैपेबिलिटी के साथ है और मॉडर्न वॉरफेयर के जरूरतों को पूरा कर सकता है। दोस्तों, ये जो एपीसी है, ये असल में highly agile infantry fighting vehicle है और ये प्रोटेक्शन मोबिलिटी फायर पावर के लिए जाना जाता है। दोस्तों, कल्याणी ग्रुप को इन व्हीकलों को मैन्युफैक्चर करने का काफ़ी अधिक एक्सपीरियंस है और ऑलरेडी कल्याणी ग्रुप की तरफ़ से इन व्हीकलों को आर्म फोर्सेस के लिए निर्माण करके सप्लाई भी किया जा चुका है। दोस्तों, कल्याणी ग्रुप की तरफ़ से निर्माण किया हुआ ये एम फोर व्हीकलों में कई तरीके के फीचर्स को इंप्रूव किया गया है, जिनमें एनहेंस आर्मर्ड है मतलब ये जो एम फोर व्हीकल है एडवांस बैलिस्टिक और माइन प्रोटेक्शन सिस्टम्स के साथ साथ क्रू सेफ्टी को भी हॉस्टल एनवायरनमेंट में काफ़ी अधिक बढ़ाया है, जबकि इसके अलावा इसके जो पेलोड कैपेबिलिटी है उसे भी इंक्रीज किया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक ये काफ़ी अधिक पेलोड को कैरी कर सकता है और अधिक क्रू के साथ ये अधिक इक्विपमेंटों को भी कैरी कर सकता है। इसके अलावा इसके इंजन को भी इंप्रूव किया गया है और रिपोर्ट के मुताबिक एम फोर व्हीकल में अधिक ताकतवर इंजन का इस्तेमाल किया गया है और जिससे ये जो ऑफ़ रोड और ऑन रोड कंडीशन है दोनों में ही परफेक्ट तरीके से काम कर सकता है। जबकि इसके फ्यूल एफिशिएंसी को ही बढ़ाया गया और रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि ये जो व्हीकल है इसमें इस्तेमाल होने वाले इंजन किसी भी अन्य व्हीकलों के मुकाबले में अधिक एफिशिएंट तरीके से काम कर सकता है और लॉन्ग रेंज में कम फ्यूल के साथ आगे बढ़ सकता है। और दोस्तों, इन व्हीकलों का सबसे खास बात यह है कि इन व्हीकलों में एक कस्टमाइज ऑप्शन रखा गया है, मतलब कस्टमर के मुताबिक इन व्हीकलों को डिफरेंट तरीके से मॉडिफाई किया जा सकता है। मतलब जो कस्टमर अगर चाहेगा तो व्हीकल में अपने हिसाब से भी इक्विपमेंटों को लगा सकेगा। दोस्तों, रिपोर्ट में यह भी दावा किया जा रहा है कि कल्याणी एम फोर व्हीकलों को ऑलरेडी इंडियन आर्मी में सप्लाई किया जा चुका है और साठ से अधिक ऐसे व्हीकलों को इंडियन आर्मी के द्वारा जहां पे इस्तेमाल किया जा रहा है तो वहीं पे और अतिरिक्त तो ऐसे व्हीकलों का ऑर्डर भी दिया गया है। दोस्तों, इन व्हीकलों को अगर देखा जाए तो इसका वजन केवल मात्र सोलह टन है और इसके अगर आकार को देखा जाए तो इन व्हीकलों का लंबाई करीबन 5.8 मीटर मतलब करीब करीब 19 फीट है और इसका चौड़ाई करीब करीब 2.6 मीटर मतलब 8.5 फीट है। व्हीकल का ऊंचाई करीबन 2.84 मीटर मतलब 8 फीट से थोड़ा अधिक है। तो वहीं पे ये जो M4 व्हीकल है ये असल में two plus two plus six crew मतलब टोटल 10 क्रू मेंबर के लिए अब डिजाइन किया गया है। व्हीकल में आर्मर प्रोटेक्शन के लिए NATO standard 4569 level 3 का प्रोटेक्शन सिस्टम इस्तेमाल किया गया है और दोस्तों इंजन के रूप में इसमें टर्बो डीजल 465 हॉर्स पावर के इंजन का इस्तेमाल किया गया है जो कि 30 एचपी पर टन के power to weight ratio provide करता है। व्हीकल के पेलोड को देखा जाए तो ये करीबन 2.3 टन मतलब 2300 किलोग्राम के पेलोड को कैरी करने में सक्षम है और ट्रांसमिशन सिस्टम को अगर देखा जाए तो इसमें सिक्स स्पीड ऑटोमेटिक सिस्टम्स का इस्तेमाल किया गया है। सस्पेंशन सिस्टम में इसमें हैवी ड्यूटी सस्पेंशन सिस्टम का इस्तेमाल किया गया है और इसके सबके सहारे ये जो व्हीकल है ये 800 किलोमीटर के रेंज में जहां पे काम कर सकता है तो वहीं पे मैक्सिमम 140 किलोमीटर पर आवर के रफ्तार में ये आगे बढ़ सकता है। और दोस्तों इन व्हीकलों को कई बार बॉम्ब्स के खिलाफ मतलब टीएनटी और आईडी के खिलाफ भी परीक्षण किया जा चुका है और टेस्ट के दरमियान रिपोर्ट में दावा किया जाता है कि ये तीन दस किलो वाले टीएनटी चार्ज को व्हीकल के नीचे और एक पचास किलो वाले आईडी ब्लास्ट को एक साइड में झेल सकता है। मतलब दोस्तों इन व्हीकलों के साथ अगर बैटल फील्ड में ट्रूप्स उतरता है तो ट्रूप्स के लिए जो खतरा है वो कम हो जाएगा और इन्हीं कारणों की वजह से इन व्हीकलों को one of the best armoured personnel carrier के रूप में भी देखा जा रहा है और शायद इन्हीं कारणों की वजह से इन व्हीकलों के एक्सपोर्ट पोटेंशियलिटी भी बढ़ रहा है और कई सारे देशों के द्वारा इन व्हीकलों को खरीदने को लेकर इंटरेस्ट दिखाया जा रहा है। दोस्तों आप लोगों को क्या लगता है कि क्या भारत को Brahmos प्रलय और एम फोर जैसे हथियारों को एक्सपोर्ट करने को लेकर सफलता मिलेगा या नहीं, कमेंट करके अपनी राय अवश्य दीजिए। दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।